बीस साल पुराना बवासीर फिशर जड़ से खत्म, मस्सों में सूजन, मस्सों में दर्द, जलन, खुजली में तुरंत आराम देता है। नमस्कार दोस्तों, अगर आप इस दिव्य अबहेल को या दिव्य चाशनी को अगर आप सेवन कर लेते हैं ना तो यह आपके आंतों में जमे हुए कब्ज को दूर करता है, पेट को साफ रखता है, पेट की गर्मी को शांत करता है, बवासीर, पाइल्स, हेमोराइड्स की समस्या को ठीक कर देता है। जिन्हें फिशर हो गया है या मस्सों में तेज दर्द, जलन और ब्लीडिंग और खुजली चलती है तो इन सभी समस्याओं में सबसे बेहतरीन काम करता है यह आयुर्वेदिक नुस्खा। तो देखिए दोस्तों, अगर आप चलने फिरने, उठने बैठने या फिर काम करने में अनकम्फर्टेबल यूज कर रहे हैं तो देखिए इस नुस्खे को प्रयोग कर सकते हैं। इसे बनाने के लिए कौन सी जड़ी बूटियाँ लेनी है, आइए समझ लेते हैं इसे कैसे बनाना है। तो आपको इसमें आठ प्रकार की औषधियाँ यूज करनी है, जिसमें से सूखा आंवला, सनाई की पत्ती, मुलैठी की लकड़ी, निसौत सफ़ेद, हल्दी गांठ, ये सब गोल की भूसी, अमरतलाश की सूखी कच्ची हुई फली और आठवीं इसमें औषधि लेनी है हरड़ पीली, बड़ी हरड़। अब इस औषधियों की मात्रा जान लेते हैं और इसकी पहचान भी समझ लेते हैं। तो देखिए दोस्तों, यह सूखा हुआ आंवला, इस नुस्खे में आपको ऐड करना है पचास ग्राम सूखा हुआ आंवला। यह सनाई पत्ती, इस नुस्खे में आपको ऐड करना है सौ ग्राम सनाई पत्ती। यह मुलैठी लकड़ी, इस नुस्खे में आपको ऐड करना है पचास ग्राम मुलैठी लकड़ी। यह निसौत, इस नुस्खे में आपको ऐड करना है बीस ग्राम निसौत। यह हल्दी, इस नुस्खे में ऐड करना है आपको दस ग्राम हल्दी। यह ईसबगोल की भूसी, इस नुस्खे में आपको ऐड करना है सौ ग्राम ईसबगोल। यह अमरतलाश की कच्ची फली सुखा करके यूज करना है पचास ग्राम। यह हरड़ पीली गुठली निकाल करके छिक्कल यूज करना है पचास ग्राम। आयुर्वेदिक चूर्ण बनाने के लिए आपको बताई गई सभी औषधियाँ साफ़ सुथरी कर लेनी अच्छे से और उचित मात्रा में ले लेनी है जितनी मात्रा बताई है। और इन सभी जड़ी बूटियों को ज़्यादा पुरानी नहीं लेना है, क्योंकि इसका विशेष ध्यान रखना है, क्योंकि दोस्तों औषधियाँ ज़्यादा पुरानी हो लेने से इन औषधियों के गुणधर्म निम्न हो जाते हैं और ये फ़ायदा नहीं करती। घुनी भी नहीं लेनी है और ज़्यादा बहुत ही बेकार हो वो नहीं लेनी है। फिर जब सभी जड़ी बूटियाँ समान मात्रा में ले लें तो आपको करना क्या है दोस्तों, इन सभी जड़ी बूटियों को एक खरल मूसल में डाल देना है। एक एक करके आप इसे खरल मूसल में डाल करके कूट सकते हैं या फिर पूरा एक साथ ही कूट सकते हैं। खरल मूसल में डाल करके अच्छे से कूटिए और कूट पीस करके कुछ इस तरीक़ा से महीन से महीन चूरन तैयार कर लीजिएगा। फिर इस चूरन को आपको करना क्या है मैं बता देता हूँ। इस चूरन को थोड़ा साइड में रख दीजिए। फिर आपको एक बर्तन में डालना है एक गिलास पानी और उसमें आपको डालना है गुड़।
गुड़ और पानी दोनों को एक साथ रख करके इसे गैस पर चढ़ा करके पका देना है। जब यह एक तार की चाशनी बनने लगे तो फिर एक तार की चाशनी बनने के बाद ये जो चूरन है ना, इसी चाशनी में डाल देना है। और चाशनी में चूरन डालने के बाद आप इस चाशनी और चूरन को चम्मच की सहायता से मिला करके एक कर लीजिएगा। बस आपका नुस्खा रेडी हो गया है। इस चाशनी को आप एक डिब्बे में बंद करके रखिएगा। आप दोस्तों, मैं आपको बता देता हूँ कि ये चाशनी है ना, यह चाशनी बड़ी ज़बरदस्त है। इसको सेवन करने से क्या फ़ायदे मिलने वाले हैं और इसे कैसे यूज़ करना है। तो देखिए, अगर आप दोस्तों इस दिव्य चाशनी को अगर सुबह शाम सेवन करते हैं तो कितना भी पुराना बवासीर हो, कितना भी पुराना पाइल्स हेमोराइड्स हो गया है, वो ठीक हो जाता है। जो बवासीर के कारण जो चल फिर नहीं सकते, जो उठने बैठने में बहुत ज़्यादा दर्द सहते हैं, मस्से सूज जाते हैं, मस्सों में तेज़ ब्लीडिंग होती है, मस्सों में खुजली चलती है, तो इन सभी समस्या में तुरंत आराम होता है। आपकी खूनीबादी दोनों प्रकार की बवासीर में अच्छा आराम होता है। दोस्तों, इसके साथ ही साथ ये आपके कब्जे को दूर करता है, बड़ा ही बेस्ट ट्रीटमेंट है, बिना ऑपरेशन में ये अच्छा काम करता है। तो अब आइए जान लेते हैं इसे सेवन करने का तरीका। तो देखिए दोस्तों, आप इस चाशनी को दिन में दो बार एक एक चम्मच सुबह और शाम सेवन कर सकते हैं। खाना खा लीजिए, उसके बाद आप एक चम्मच सुबह और एक चम्मच शाम इस दिव्य चाशनी का सेवन करें। तो ऐसा करने से आपको वीडियो में बताए गए फ़ायदे मिलने वाले हैं। दोस्तों, ये छोटी सी जानकारी, अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, साथ ही साथ चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। नमस्कार।